आज के टाइम में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस कौन नहीं यूज करता है, और इन्हीं डिवाइसेस को यूज करते समय हम लोग करते यूं हैं कि इसमें मीडिया को एंटर करते हैं, चाहे वो विजुअल फॉर्म में हो चाहे वो ऑडियो फॉर्म में हो। काफी बार हमें अब इस मीडिया को डिलीट करने की जरूरत पड़ जाती है, चाहे वो एक्सीडेंटली डिलीट भी हो जाता है कई बार। तो क्या ये डेटा परमानेंटली डिलीट हो जाता है? तो आप लोग सोचेंगे कि नहीं, ये तो अल्टीमेटली रिसाइकल बिन में जाता है, बट हमें हम लोग तो वहां से भी कई बार डिलीट कर देते हैं, तो क्या ये परमानेंटली अब डिलीट हो चुका है? रिसाइकल बिन में से डिलीट करने के बाद तो ऐसा सोचा जाता है कि अरे वो डेटा तो पूरा परमानेंटली हट ही गया है डिवाइस से, बट ऐसा नहीं होता है यार। डेटा डिलीट करने की रियल डेफिनेशन ऐसी होती है कि डेटा डिलीट करना यानी कि उसका हम लोग सिंपली पाथ चेंज कर रहे हैं, क्योंकि डेटा जब तक नहीं डिलीट होगा जब तक कि डिस्क में दूसरा डेटा उसकी जगह नहीं आ जाता है। तो नेक्स्ट टाइम कभी भी ये मत सोचना कि ये डेटा परमानेंटली डिलीट हो चुका है। दो केस हो सकते हैं, या तो उसका पाथ चेंज होगा या फिर वो किसी और फॉर्म में सेव होगा। फिर तो ये काफी सीरियस बात हो गई कि वो डेटा डिलीट किया और डेटा डिलीट ही नहीं हुआ। तो बात ऐसी आती है कि वो केवल स्पेशल लोग ही रिकवर कर सकते हैं, और अगर आप लोगों को सच में परमानेंटली डिलीट करना है तो उस डेटा की जगह दूसरा डेटा आप लोग एंटर कीजिए और उसको फिर फॉर्मेट कीजिए, फिर एंटर कीजिए, फिर डिलीट कीजिए। इस तरीके से चार पांच बार करने के बाद वो डेटा परमानेंटली हट जाएगा और इवन वो इतना मुश्किल हो जाएगा कि वो फिर कभी रिकवर किसी से नहीं हो पाएगा। तो that can be a tip and a trick. अब उस केस में क्या जब हमारा डेटा एक्सीडेंटली डिलीट हो चुका हो और हमें उसे खुद रिकवर करना हो तो that is possible. अब मैं यहाँ पर आपको लाइव डेमोन्स्ट्रेशन भी बताऊंगा। अब जो एप्लीकेशन मैं यूज करने वाला हूँ मैं उसे किसी को सजेस्ट नहीं करूंगा, ये मैंने जस्ट रैंडमली प्ले स्टोर से उठाई हुई है, बट उसकी हेल्प से मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा कि कैसे डेटा रिकवर हो सकता है। इंटरेस्टिंग बात मुझे क्या लगी कि मुझे even two year back deleted data भी मुझे रिकवर होता हुआ दिखा, तो मैं काफी शॉक था। तो चलिए इस चीज को देखते हैं। तो सबसे पहले मैं कुछ रैंडम photos लूंगा जिनको कि मैं डिलीट कर दूंगा। उसके बाद मैं चेक करूंगा रिसाइकल बिन में, तो मैं देखूंगा कि वहां पर एक मैसेज आता है कि थर्टी डेज में मैं उनको वापस रिकवर कर सकता हूँ। अब मैं उसे वहां से भी डिलीट कर दूंगा, फिर देखते हैं कि क्या वो मुझे मिल पाती है डबल से। तो ये मैंने कर दी डिलीट। एक काम करते हैं, सारा ही डेटा डिलीट कर देते हैं। ओके, तो अब मेरा सारा डेटा डिलीट हो चुका है। अब मैं सिंपली क्या करूंगा कि उस एप्लीकेशन की मदद से उसे वापस से रिसर्च करने की कोशिश करूंगा। तो मैं सिंपली एक स्कैन मारूंगा और सबसे पहले तो इसको अलाउ कर देता हूँ, फिर मैं इस पर स्कैन चालू करता हूँ, फिर देखते हैं कि कितनी देर लगाता है और कितना डेटा मेरा रिकवर करता है। वाओ, ये तो मेरा काफ़ी सारा डेटा वापस ले आया है। ये तो मैंने काफ़ी पहले डिलीट किया था और ये अभी रिसेंट वाला भी इसने दे दिया है और ये थोड़ा मिसमैच कर रहा है, अभी का भी डेटा ला रहा है और काफ़ी डिलीटेड डेटा भी ला रहा है। तो अगर इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी हो तो इस video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड्स के साथ इस चीज़ को ज़रूर शेयर करना।